दोस्तों upsc प्रीलिम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है with respect to the number of seats in the Lok Sabha and Rajya Sabha, क्योंकि बहुत सारे चेंजेस हुए हैं after abrogation of article 370, as you all know about the Jammu and Kashmir and the Ladakh region which were made the union territory. तो आइए जल्दी से एक बार डिस्कशन कर लेते हैं। PARLIAMENT का पार्ट होते हैं rajyasabha, loksabha एंड हमारे प्रेसिडेंट साहब। अगर rajyasabha की बात करें तो rajyasabha की मैक्सिमम स्ट्रेंथ है 250, मगर करंट स्ट्रेंथ पे जो हमारी rajyasabha काम कर रही है वो है 245। इस मैक्सिमम स्ट्रेंथ दैट इज 250 में इलेक्टेड मेंबर्स हो सकते हैं 238 और नॉमिनेटेड होंगे 12। करंट स्ट्रेंथ के अकॉर्डिंग नॉमिनेटेड तो 12 ही है। अब बट ऑब्वियस बात है, अगर नॉमिनेटेड 12 है मगर करंट स्ट्रेंथ 245 है, मतलब इलेक्टेड मेंबर्स में से कुछ कम है। कितने कम है? 233, मतलब 5 मेंबर कम हो गए। उम्मीद करता हूँ आप समझ पा रहे हो। इसके बाद अगर हम बात करें कि इस 233 जो कि इलेक्ट होके rajyasabha में पहुंच रहे हैं, इसमें से कितने लोग स्टेट से आते हैं? 250, 225 होगा जवाब। और कितने लोग Union Territory से आते हैं? जवाब होगा 8 लोग। अब अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि Union Territory में कौन-कौन सी Union Territory है और उसमें से कितने लोग आते हैं, तो दिल्ली और पुडुचेरी में से तो है 3 और 1। इंपॉर्टेंट ये नहीं है। इंपॉर्टेंट ये है कि लद्दाख में से कितने लोग आते हैं rajyasabha में। जवाब है नील। क्यों? क्योंकि लेजिस्लेचर ही नहीं है। जम्मू कश्मीर से 4। अब यहां पे loksabha पे चलते हैं। loksabha में मैक्सिमम स्ट्रेंथ कितनी है? 550। 550 में से स्टेट्स में से कितने आएंगे? 530। Union Territory में से कितने आएंगे? 20। loksabha की करंट स्ट्रेंथ पे कितनी काम कर रही है? 543 पे काम कर रही है, जिसमें से स्टेट्स में से कितने आ रहे हैं? 524। और Union Territory में से कितने आ रहे हैं? 19। अगर अब मैं पूछूं कि इस 19 में से दिल्ली से कितने? 7, जम्मू कश्मीर से 5, यहां पे लद्दाख का रिप्रेजेंटेशन है loksabha में? बिल्कुल है, 1 सीट। दादर और दीव एक Union Territory है, यहां से 2 लोग आते हैं। बाकी की पुडुचेरी, अंडमान एंड निकोबार, लक्षद्वीप और चंडीगढ़, इन सब में से एक एक मेंबर आता है। तो इस तरीके से अगर आप इस चीज़ को याद रखोगे तो I can, I think it will be beneficial for you for the prelims. That's it from my side for this particular topic.